अब दिल्ली से रोहिणी सेक्टर 14 में CRPR स्कूल के पास हुए धमाके में लगातार नए खुलासे हो रहे हैं दिल्ली पुलिस ने आज बताया कि स्कूल की दीवार के पास पॉलोथिन बैग में विस्पोटक रखा गया था बैग को एक फीट गहरे गड़े में छिपा कर रखा गया और इसके बाद इसे कचरे से ढखा गया ताकि ये किसी की नजर में ना आ सके इसके लावा दिल्ली पुलिस ने आसपास लगे CCTV फुटेज भी चेक किये एक दिन पहले के फुटेज में दिल्ली पुलिस को दीवार के पास एक वाइट टीशिट पहने शक्स भी दिखाई दिया अब पुलिस इस संदिक शक्स की तलाश में जुटी हुई है फिलाल जादा जानकारी लेते हैं हमारे से होगी प्रमोद शर्मा हमारे पास है प्रमोद साथ है प्रमोद त्योहारी सीजन है आसपास वैसे भी ऐसे थ्रेट्स काफी बढ़ जाते हैं इंटेलिजेंस के बार रिपोर्ट भी आती है ये जो ब्लास्ट हुआ है ये कितना गंभीर है क्या इन्पोर्ट मिल पाए है देखे बिल्कुल रोईणी के सी अर्पिय पबलिक स्कूल के दिवार के पास हुए बलास्ट को लेकर दिली पुलिस की स्पेशल सेल जांच कर रही है बाकाइदा मौके पे आज NIA की टीम भी गई थी कल NSG को बुलाया गया था BDS थी क्राइम तीम थी तो कई सारी एजेंसिस लगकर जो है जांच कर रहे थी और जो एक्सप्लोसिव है वो किस ते नीचर का था किस तरीके से उसे तैयार किया गया था उसकी जांकारी जुटाई जा रही थी कई सारे सेंपस जो है वो लिये गए थे जिसमें से कुछ वाइट पॉडर जो है वो मिला था उसके अलावा कुछ ऐसे कैमिकल थे जो कि अभी तक की जांच में साफ हो पाई है यानि कि एक रू करीबी पुटेज स्पेशल दलने खंगाले हैं उसमें करीब दो से तीन लोग संदिक दिन जरूर नजर आये लेकिन अभी तक क्लियर उनका मौटीव नहीं समझ माया लेकि सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से यह ब्लास्ट को अंजाम दिया गया है उससे एक बात तो स लीग करके एक टेलीग्राम चैनल है उसने खालिस्तानी एंगल से इस मामले की जो जिम्मेदारी लिए हाला कि दिल्ली पुलिस की स्पेशल तैल ने उनको भी एक चिठी लिकर जवाब मांगा है कि यह चैनल किसका है चैनल को कौन आन करता है और यह धंकी लेने के पीछे का मतलब क्या है हाला कि इसको भी जो जानकार है वो यह मानते है कि यह पबलिसिटी स्टन्ट भी हो सकता है सिरफ अपने चैनल को जो है वो पॉपुलर करने के लिए भी इस तरीके की जिम्मेदारी ली जा सकती है फिलाल अभी तक कोई ठोस एविडेंस जो है वो दिल्ली पु इसका यही कहना है कि एक मैसेज देने की कोशिश की थी क्योंकि humanos देजबर में जो नक्सली ऑप्रेशन है उनके खि Taleava वो उनकी प्रॉप्र कर रही है तो ऐसे मैं कहीं us त्रीकि कर बलास्ट करके जो है कोई मैसेज देने की कोशिश तो नहीं किया या फिर खाली स्दानी एं अमकाना और इस तरीके से देहशत पैदा करना जैसा प्रमोद आप बता रहे हैं ऐसा ऐसी मनशा हो सकती है लोगों की अब ये किसी ने जानबूश के किया है इसके पीछे वाकोई कोई गुठ है या बदमाशी की गई है ऐसी किसे भी वारदात को हलके में नहीं लिया जा सकता है जिसके जाज भी पूरी तरीके से पुलिस द्वारा की जारी है प्रमोद इस अपडेट के लिए आपका धन्यवाद हम करेंगे